तो लास्ट वीडियो में देखा था अपन ने कि प्रोडक्शन सिस्टम के कौन कौन से कंपोनेंट्स होते हैं, ठीक है? तो उसमें अपन ने देखा था कि कुछ कंपोनेंट्स होते हैं जो आपके सब सरफेस के कंपोनेंट होते हैं, वो होता है आपका ट्यूबिंग होता है, वेलबोर होता है, उसके अंदर केसिंग्स होती है, वो होता है, ठीक है? तो वो सारे रिजर्वर होता है आपका, और रिजर्वर में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के रिजर्वर थे, तो वो सारे किसके थे? सब सरफेस सरफेस के कंपोनेंट थे। और उनमें भी जैसे बॉटम होल चोक था आपका, वो आपका ऑप्शनल था। तो ये सारे इक्विपमेंट थे जो अपन देख रहे थे बॉटम होल के, उसमें कि बॉटम होल में प्रोडक्शन सिस्टम के कौन कौन से कंपोनेंट्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, अभी देखेंगे अपन कि जो आपका सरफेस है उस पे प्रोडक्शन इक्विपमेंट कौन कौन से होते हैं, ठीक है। तो एक एक करके अपन कवर करेंगे कि जो सरफेस पे प्रोडक्शन इक्विपमेंट है वो कौन कौन से हैं, कौन से का क्या फंक्शन होता है और कौन से की क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है कि ये पर्टिकुलर स्पेसिफिकेशन उसको फुलफिल करने पड़ेंगे उस इक्विपमेंट को, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट अपन कवर करते हैं सरफेस प्रोडक्शन इक्विपमेंट, उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर या नेक्स्ट चैप्टर में देखेंगे अपन सब सरफेस प्रोडक्शन इक्विपमेंट। तो अभी देखते हैं सरफेस प्रोडक्शन इक्विपमेंट। तो उनमें फर्स्ट है आपका वेल हेड, नेक्स्ट है आपका क्रिसमस ट्री, उसके बाद होता है आपका सरफेस चौक, देन उसके बाद होता है सरफेस पे सेफ्टी वॉल, ठीक है। तो फर्स्ट इक्विपमेंट अपन देखते हैं कि आपका वेल हेड क्या होता है। Wellhead is defined as the surface equipment set below the master wall, ठीक है। अब जो वेल वेलहेड होता है आपका, वो क्या होता है कि ये जो आपका फील्ड में अगर आप अपन देखेंगे किसी भी ऑयल या गैस वेल को, तो आपका ऐसा विजिबल होगा ऊपर का पार्ट वेल का, ठीक है। तो उसमें जो आपका ये पार्ट है यहाँ से लेके यहाँ तक का पार्ट है, ठीक है। तो इतने पार्ट को अपन बोलते हैं कि ये क्रिसमस ट्री है, ठीक है। तो ये किस क्या है कि सरफेस पे प्रोडक्शन का पार्ट है, ठीक है। ये आपका क्रिसमस ट्री है। उसके बाद इसके नीचे का जो पोर्शन है पूरा वो आपका वेल हेड में कंसिडर होता है, ठीक है। तो वेल हेड का बेसिक वर्क क्या होगा अपन उसके बारे में बात करेंगे। वेल हेड का बेसिक फंक्शन क्या होगा, ठीक है। तो ये आपका क्रिसमस ट्री है, इसके बारे में भी डिटेल में देखेंगे। क्रिसमस ट्री में जैसे बोला था कि दो विंग वॉल होते हैं, तो एक वॉल आपका विंग वाला यहाँ पे लगा हुआ है, दूसरा है वो क्लोज है अभी, क्योंकि एक आपका प्रोडक्शन के लिए होता है, तो ये आपकी प्रोडक्शन लाइन लगी हुई है, ठीक है। दूसरा आपका इंजेक्शन के लिए होता है, वो आपका अभी क्लोज है क्योंकि इसमें कोई भी फ्लूइड वेल में अपन इंजेक्ट नहीं कर रहे हैं फिलहाल के लिए, ठीक है। और उसके यहाँ पे जो ये पार्ट है इसके अंदर लगा होता है आपका मास्टर वॉल। इसके बारे में डिटेल में देखिए, अभी के लिए अपन सिर्फ इतना देखते हैं कि इसने बोला कि वेलहेड है वो सरफेस इक्विपमेंट है और उसको मास्टर वॉल के बिलो में लगा के रखते हैं, ठीक है। तो आपका मास्टर वॉल यहाँ कहीं पे लगा हुआ है इसमें, इसके अंदर, ठीक है। तो इसके नीचे का जो पार्ट है वो आपका वेलहेड है, ठीक है। अब देखते हैं कि वेलहेड के कौन कौन से मेन फंक्शन होंगे या वेलहेड को क्यों अपन वहाँ पे इंस्टॉल करते हैं सरफेस पे, या इसका प्रोडक्शन जो फ्लूइड है उसको प्रोड्यूस करने में क्या रोल रहता है, ठीक है। तो फर्स्ट थिंग होगा जो वेलेड का वो क्या होगा कि केसिंग या ट्यूबिंग को सस्पेंशन प्रोवाइड करना, ठीक है। तो फर्स्ट थिंग वेलेड क्या करेगा, जैसे अपन ने बोला कि जो वेलेड है इसके अंदर क्या होता है, केसिंग हेड होता है और ट्यूबिंग हेड होता है, ये दोनों वेलेड के पार्ट होते हैं। मतलब ये जो आपका वेलेड लगा हुआ है इसके अंदर ट्यूबिंग का हेड भी लगा हुआ है और केसिंग हेड भी लगा हुआ है। ये अपन देखेंगे ट्यूबिंग हेड क्या होता है, केसिंग हेड क्या होता है, ठीक है। तो इन दोनों को, इन दोनों का वर्क क्या होगा कि जो वेलेड है उसके अंदर ट्यूबिंग हैंगर, ये जो आपका केसिंग हेड लगा है और ट्यूबिंग हेड लगा है, इसके अंदर क्या होता है, हैंगर भी लगे होते हैं। ट्यूबिंग का अलग हैंगर लगा होता है, ट्यूबिंग हैंगर बोलते हैं उसको, और केसिंग का भी हैंगर लगा होता है जिसको केसिंग हैंगर बोलते हैं, ठीक है। तो ये अपन बाद में देखेंगे। अभी के लिए वेलहेड का क्या मेन फंक्शन है, क्योंकि इसके अंदर ट्यूबिंग हेड लगा और केसिंग हेड लगा है, इसलिए ये क्या करेगा, आपकी केसिंग को या ट्यूबिंग को सस्पेंड करने का काम करेगा, ठीक है। जो वेल के अंदर आपने केसिंग इंस्टॉल करी थी तो ऐसे तो रह नहीं जाएगा आपका पाइप वहाँ पे स्टेबल, ठीक है। तो उसको होल्ड करके रखने के लिए, उसको सस्पेंशन प्रोवाइड करने के लिए अपन क्या करते हैं, वेलहेड जो है वो मेन पार्ट इसमें प्ले करता है कि उनको सस्पेंशन प्रोवाइड करता है आपकी ट्यूबिंग को भी और आपकी केसिंग को भी, ठीक है। नेक्स्ट होता है कि pressure sealing and isolation between the casing at the surface when many casing strings are used. More than one casing string अगर अपन इंस्टॉल करते हैं तो उनको एक प्रेशर सील रिक्वायर्ड होगा सरफेस पे, ठीक है। ऑब्वियसली जैसे फर्स्ट केसिंग आपका इंस्टॉल हुआ है वो 30 इंच या 28 इंच का है, नेक्स्ट केसिंग आपका क्या होगा, उससे कम साइज का होगा, ठीक है। तो उसके बाहर की जो स्पेस है, मतलब जो केसिंग के बाहर की स्पेस और जो वेल वेलबोर है, उन दोनों के बीच का जो एनुलस है उसमें तो आपने सीमेंट फिल कर दिया है, बट जो दो केसिंग के बीच का गैप है उसको भी आपको क्या करना पड़ेगा, आइसोलेशन प्रोवाइड करना पड़ेगा, ठीक है, या उसको प्रेशर सील प्रोवाइड करनी पड़ेगी। और वो प्रेशर सील आपका कौन प्रोवाइड करेगा, आपका वेल हेड, ठीक है। जब मोर देन वन या टू केसिंग अपन यूज करते हैं, जनरली थ्री केसिंग पॉलिसी होती है। Three casing policy in the sense कि आपका दो या तीन केसिंग आपकी लगी है, ठीक है। तो फर्स्ट आपका केसिंग पॉलिसी की बात करते हैं। Casing policy in the sense अगर बोलते हैं कि थ्री केसिंग पॉलिसी यानी कि तीन केसिंग लगी है वहां पे, आपका surface, production, intermediate and production, ठीक है। हो सकता है आपका कंडक्टर, सरफेस एंड प्रोडक्शन लगा हो, इंटरमीडिएट की रिक्वायरमेंट ना हो, ठीक है। तो वो केसिंग किस कितने नंबर ऑफ केसिंग इंस्टॉल होते हैं वो आपने केसिंग डिजाइन में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि कितना नंबर ऑफ केसिंग आपको रिक्वायर्ड होगा, ठीक है। उसके बाद उसके बाद वैलिड और क्या करेगा, और वैलिड है वो आपका जनरली कौन सी केसिंग पे इंस्टॉल होता है, जनरली जो आपकी सरफेस केसिंग होती है उसके ऊपर वो जो उसका पूरा लोड होता है वैलिड का वो आपकी सरफेस केसिंग के ऊपर रहता है, ठीक है। ऑल्दो अपन फर्स्ट केसिंग जो इंस्टॉल करते हैं वो आपका कंडक्टर केसिंग होता है, बट जो आपका सरफेस केसिंग होता है जो कंडक्टर केसिंग के बाद अपन इंस्टॉल करते हैं उसके ऊपर वैलिड का जो मेन लोड होता है वो उसके ऊपर रहता है, ठीक है। देन वेलहेड का नेक्स्ट फंक्शन है आपका provides a means for attaching a blow out preventer during drilling, ठीक है। जब आपका ड्रिलिंग होता है, क्योंकि ये आपका जो वेलहेड आपने लगाया है और ये क्रिसमस ट्री लगाया है, ये अपन कब इंस्टॉल करते हैं, जब आपका वेल ड्रिल हो चुका है और वेल से आपको अभी प्रोडक्शन लेना है, तब आप ये well head and Christmas tree लगाते हैं, ठीक है। वेल हेड आपका ड्यूरिंग ड्रिलिंग भी लगा होता है और ड्यूरिंग प्रोडक्शन भी लगा होता है वेल हेड, ठीक है। बट जो क्रिसमस ट्री है वो आपका वाइल प्रोडक्शन लगा होता है, जब आप वेल से प्रोडक्शन लेते हैं तब, ठीक है। और जो आपका बीओपी है, जब ड्रिलिंग करते हैं तो अपन वेल के प्रेशर को कंट्रोल में रखना चाहते हैं। क्यों कर, क्यों करना चाहते हैं? बिकॉज जो वेल फॉर्मेशन फ्लूइड है, यानी जो आपका ऑयल एंड गैस है वो फॉर्मेशन के अंदर बहुत ज़्यादा प्रेशर के साथ है उसमें, ठीक है। तो अपन जैसे ही वहाँ से ड्रिलिंग करेंगे तो एकदम से आपका पूरा ब्लो आउट नहीं हो जाए, फ्लूइड आपका पूरा इन्फ्लक्स बन के वेल के अंदर बहुत ज़्यादा वेलोसिटी से नहीं आ जाए, और वो अगर बहुत ही ज़्यादा प्रेशर के साथ सरफेस पे आया तो वो ब्लो आउट हो सकता है, ठीक है। और अपना पूरा रिग और बाकी जो चीज़ें हैं वो लॉस्ट हो सकती है। दैट्स वाई उसको कंट्रोल करने के लिए अपन क्या करते हैं, ब्लो आउट प्रिवेंटर लगाते हैं, ठीक है। जो आपने ड्रिलिंग में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ जो ब्लो आउट प्रिवेंटर होता है उसके अंदर अलग अलग स्टैक होते हैं, ठीक है। तो उसमें आपका रैम प्रिवेंटर होता है, फिर रैम में भी आपका ब्लाइंड रैम होता है, शेयर रैम होता है, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट रैम होती है और ब्लो आउट प्रिवेंटर होता है। तो जब आपका ड्रिलिंग करते हैं तो वेलहेड का काम क्या होता है कि उसके ऊपर जो आपने बीओपी लगाया है, ब्लो आउट प्रिवेंटर लगाया है ड्रिलिंग के ड्यूरेशन में, उसको भी अटैचमेंट अटैच करने के लिए एक प्लेटफॉर्म या बेस चाहिए होता है, तो वो प्रोवाइड करता है आपका वेलहेड, ठीक है। नेक्स्ट है आपका provide a means for attaching a Christmas tree for production operation, ठीक है। जैसे अपन ने बोला कि ड्यूरिंग ड्रिलिंग अपन को बीओपी रिक्वायर्ड होता है तो उसको अटैच करने के लिए बेस प्रोवाइड करता है वेलहेड। अब वाइल प्रोडक्शन, जब अपन को प्रोडक्शन लेना है वेल से, तब अपन को क्या करना है, क्रिसमस ट्री अटैच करते हैं, तो उसको भी बेस प्रोवाइड करता है कौन, आपका वेलहेड प्रोवाइड करता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल इसमें देख सकते हैं कि आपका ये वेलहेड है, ये बेस प्रोवाइड कर रहा है किसको, ये आपका ऊपर जो क्रिसमस ट्री लगा है इसको बेस प्रोवाइड करने का काम करता है, ठीक है। नेक्स्ट उसके अलावा कभी कभी वेल के अंदर आपको एक्सेस करना पड़ता है, ठीक है। वेल के अंदर आपको कुछ चीज़ें रन करनी पड़ती है या कुछ फ्लूइड इंजेक्ट करने पड़ते हैं, वेल के अंदर एक्सेस करना पड़ता है, तो वो जो मीन्स प्रोवाइड करेगा वेल में एक्सेस करने के लिए ट्यूबिंग हेड के थ्रू, क्योंकि ट्यूबिंग हेड आपका किसके अंदर लगा है, वेल हेड के अंदर लगा है, ठीक है। तो वो भी प्रोवाइड करता है आपका वेल हेड। देन उसके अलावा अगर आपका वेल आर्टिफिशियल लिफ्ट पे वर्क कर रहा है, ठीक है, artificial lift in the sense कि जो आपका प्राइमरी रिकवरी होता है, मतलब जो आपका ऑयल एंड गैस वेल होते हैं उनमें अलग अलग टाइप की रिकवरी होती है, ठीक है। तो एक होता है आपका प्राइमरी रिकवरी, दूसरा होता है आपका सेकेंडरी रिकवरी, फिर होता है आपका टर्शरी रिकवरी, ठीक है। तो प्राइमरी रिकवरी में क्या होता है कि वो रिकवरी होती है, मतलब जो आपका ऑयल एंड गैस है वो रिकवर हो रहा है, वो जो रिजर्वर के अंदर नेचुरल एनर्जी है उसकी वजह से वेल प्रोड्यूस कर रहा है या वेल फ्लो कर रहा है और आपका ऑयल एंड गैस सरफेस पे प्रोड्यूस हो रहा है, वो होता है आपका प्राइमरी रिकवरी, ठीक है। अगर टाइम के साथ अपन प्रोडक्शन लेते जाते हैं, फ्लूइड को रिमूव करते जाते हैं, तो आपका क्या होता है कि प्रेशर डिक्लाइन कर जाता है और प्रेशर डिक्लाइन करने की वजह से आपका जो ऑयल एंड गैस है वो सरफेस पे अपने आप से प्रोड्यूस होना बंद हो जाता है, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं, रिजर्वर के प्रेशर को मेंटेन करने की कोशिश करते हैं और मेंटेन करने की कोशिश करने के लिए अपन क्या करते हैं, उस वेल के अंदर या तो वाटर इंजेक्ट करेंगे या फिर अपन उसके अंदर गैस इंजेक्ट करेंगे, ठीक है। तो उसको बोलते हैं प्रेशर मेंटेनेंस टेक्निक्स या फिर उसको बोलते हैं अपन आपका सेकेंडरी रिकवरी। देन होता है आपका टर्सरी रिकवरी। तो उसमें different different kind of recovery होती है, उसमें आपका एनहांस ऑयल रिकवरी आता है, ठीक है। और उसके अलावा जो प्राइमरी रिकवरी है उसी को एक एक्सटेंड मतलब थोड़ा सा सपोर्ट प्रोवाइड करें या उसी को प्राइमरी रिकवरी को एक्सटेंड प्रोवाइड करें, ठीक है। तो उस एक्सटेंशन के लिए आपका क्या होता है बेसिकली कि उस एक्सटेंशन को प्रोवाइड करने के लिए आप क्या करते हैं कि आर्टिफिशियल लिफ्ट उसमें इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। और आर्टिफिशियल लिफ्ट को इंस्टॉल करने के लिए आपके पास अलग-अलग ऑप्शंस होते हैं, अलग-अलग आर्टिफिशियल लिफ्ट मेथड होते हैं, अलग-अलग मेथड्स होते हैं। और उस मेथड में आपका एक होता है S R P, sucker rod pump होते हैं, जिसके ऊपर आप अगर देखते हैं तो बहुत सी बार जो आपका कॉलेज का लोगो है उसके अंदर भी वो एस आर पी का बना हुआ है डायग्राम, ठीक है। तो उन पंप को इंस्टॉल करने के लिए, अटैच करने के लिए भी आपके पास क्या होता है, वेलेड होता है, वो आपको ये अटैचमेंट प्रोवाइड करने का या एक बेस प्रोवाइड करने के लिए हेल्प करता है वेलेड, ठीक है। उसके अलावा होता है provides pressure monitoring and pumping access to annually between the different casing and tubing string, ठीक है। अब अपन को मॉनिटरिंग करनी है कि मतलब केसिंग के प्रेशर को मॉनिटर करना है या फिर जो पंपिंग कुछ चीज़ें अपन को पंप करनी है, चाहे केसिंग को स्क्रैपिंग के थ्रू पंप करना हो या केसिंग को क्लीन करना हो, ठीक है। तो उसके अंदर अपन कुछ लिक्विड रन करना चाहते हैं, ठीक है। तो उसके लिए भी डिफरेंट डिफरेंट केसिंग या ट्यूबिंग स्ट्रिंग के बीच में आपको प्रेशर की मॉनिटरिंग करनी हो तो उसके लिए जो एक्सेस प्रोवाइड करता है वो भी वेलहेड प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो ये डिफरेंट काइंड ऑफ आपके वेलहेड के फंक्शंस, मेन फंक्शन होते हैं कि वेलहेड जो है उसके क्या क्या डिफरेंट फंक्शन होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अपन देखते हैं वेलहेड का क्लासिफिकेशन, मतलब वेलहेड कितने टाइप के होते हैं। अब जो वेलहेड है वो बेसिकली आपके टू टाइप के होते हैं, उनको जो आपने क्लासीफाई किया है, फर्स्ट क्या है, according to the well location, मतलब कि वेल की लोकेशन कहाँ पे है आपकी, वेल की लोकेशन आपकी लैंड पे है यानी कि ऑन शोर में है या फिर वेल की लोकेशन ऑफ शोर में है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग आपका वेलहेड है वो थ्री टाइप का होता है। Wellhead for the land drilling, मतलब जनरली जो अपन ने अभी डायग्राम देखा था, लैंड मतलब कि आपका ऑन शोर पे वेल ड्रिल हुआ है, ठीक है। तो आपका वेलहेड होता है तो वो इस काइंड ऑफ होता है, ऐसा दिखता है आपका वेलहेड, ठीक है।
अगर अपन बात करते हैं कि सरफेस लोकेशन यानी कि ऑफशोर लोकेशन की बात करते हैं तो ऑफशोर में क्या होता है कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्लेटफॉर्म्स होते हैं अलग अलग टाइप की रिग होती है वहाँ पे, ठीक है? तो उसके अकॉर्डिंग कौन से टाइप का प्लेटफॉर्म या कौन से टाइप का रिग यूज़ कर रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग वहाँ पे different different kind of wellhead होते हैं, ठीक है? तो अगर जैकअप रिग की बात करते हैं तो जैकअप रिग रिग आपका विजिबल होगा तो वो सरफेस पे ऐसा होगा जिसके वन टू एंड थ्री लैक्स होंगे, ठीक है? तो ये जो जैकअप रिग है, इससे अगर कहीं पे ऑफशोर में आपको वेलेड लगाना है तो वो कहाँ पे लगेगा? आपका सरफेस पे लगेगा। मतलब ये जो जैकअप रिग है, इसके ऊपर आपका पूरा प्लेटफॉर्म बिल्ड हो रखा है। मतलब जो भी सरफेस पे फैसिलिटीज़ है, वो सारी यहाँ पे बिल्ड हो रखी है, ठीक है? अब जो वेल आपने नीचे से ड्रिल कर रखा है, यहाँ से पाइपिंग आएगा और ये यहाँ पे आपका वेलेड कहीं पे लगा होगा और वो भी एग्जैक्टली कैसा ही होगा, जैसा आपका लैंड के ऊपर है वैसा ही है, ठीक है? बस डिफरेंट कौन सा होगा आपका? सबसी वैलेट। सबसी यानी कि वो क्या है कि एक तो यहाँ पे प्लेटफॉर्म के ऊपर लगा रहे हैं, अब दूसरा क्या है कि जो आपका वैलेट आप लगा रहे हो वो सी के बॉटम पे लगा रहे हो, ठीक है? सी के बॉटम पे मतलब कि आप जहाँ से आपका वेल सी में ऑफशोर में मतलब क्या होता है कि एक टाइम के बाद वहाँ पे जो डिपोजिशन है, मतलब कुछ डेप्थ तक वाटर रहेगा, देन उसके बाद क्या है वहाँ पे भी जनरली जो रॉक्स हैं वो आने लग जाएगी, ठीक है? तो वो रॉक का जो बॉटम, हाँ ठीक है, तो अपन देखते हैं कि सबसी वेलहेड की बात करें तो, तो सबसी में वेलहेड क्या होगा कि आपका जैसे अपन जनरली देखते हैं कि जो आपका ऑफशोर होता है तो उसमें भी एक डेप्थ तक वाटर रहेगा जहाँ पे वाटर की डेप्थ होगी, देन उसके बाद क्या होगा आपका कि उसके बाद आपका रॉक स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है।
मैडम।
तो जो सी का बॉटम है जहाँ से रॉक स्टार्ट हो रही है वहाँ पे जाके आप क्या करते हैं, आपका वेलहेड है या जो भी सिस्टम है कंट्रोल सिस्टम वो आप वहाँ पे इंस्टॉल करते हैं पूरा, ठीक है। तो ये आपका सबसी वैलिड होता है वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है जो आपका नॉर्मल लैंड पे या प्लेटफॉर्म पे जो वैलिड होता है उससे थोड़ा डिफरेंट होता है, ठीक है। और इसको मॉनिटर करने के लिए अपन क्या करते हैं कि आर ओ वी लगाते हैं, ठीक है, जिसको बोलते हैं रिमोटली ऑपरेटेड व्हीकल्स, ठीक है। तो इनके अंदर कैमराज होते हैं और ये क्या होता है कि रियल टाइम में सारे डेटा को क्या करते हैं यहाँ पे मॉनिटर करते हैं और उसको सरफेस पे भेजते हैं, ठीक है। और उसके थ्रू यहाँ पे जो आपका पाइप है, ठीक है, सारा फ्लूइड जो प्रोड्यूस हो रहा है वो इस पाइप के थ्रू आपका प्लेटफॉर्म के ऊपर जाएगा, ठीक है। तो ये आपका सबसी वैलिड होता है। उसके अलावा होता है आपका according to the well head design, जो वेल हेड का डिजाइनिंग कैसा है उसके अकॉर्डिंग दो टाइप के होते हैं, एक होता है स्पूल वेल हेड सिस्टम, दूसरा होता है unitized wellhead system. Spool wellhead system in the sense कि उसको क्या किया है अपन ने पूरा स्ट्रक्चर को एक ही बार में मोल्ड करके या उसको कंस्ट्रक्ट किया है। यूनिटाइज स्पूल सिस्टम यानी कि स्पूल कनेक्शन है, सॉरी स्पूल कनेक्शन यानी कि आपने जो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स है उनको या तो नट्स के थ्रू या वेल्ड्स के थ्रू, वेल्डिंग के थ्रू उनको अलग-अलग पार्ट्स को पहले कंस्ट्रक्ट किया, देन उनको वापस कंस्ट्रक्ट करके साथ में बिल्ड किया है, ठीक है। या यूनिटाइज सिस्टम में क्या होगा कि आपने जो पूरा सिस्टम है उसको एक ही साथ बिल्ड किया है, उसमें कोई भी आपके जॉइंट्स या कनेक्शंस नहीं है, ठीक है। तो ये होते हैं आपके फोर टाइप, फाइव टाइप के wellhead system according to the well location and according to wellhead design, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कि जो आपके ये वेलहेड के कंपोनेंट्स होते हैं उनको क्या-क्या रिक्वायरमेंट होगा या कितना प्रेशर रेटिंग होना चाहिए और कौन से स्पेसिफिकेशंस के अकॉर्डिंग इनका अलग-अलग स्पेसिफाई किया हुआ है कि इसके अकॉर्डिंग इनका मटेरियल आपको चूज करना है या इतना इनका प्रेशर होना चाहिए स्टैंडर्ड, ठीक है। तो wellhead components requirement applicable to all the wellhead, मतलब जितने भी वेलहेड है, चाहे आपका ऑफशोर में हो चाहे ऑनशोर में हो, तो उनके लिए क्या-क्या स्पेसिफिकेशंस है। Wellhead equipment that meets API specification. API specification मतलब कि एपीआई यानी अमेरिकन पेट्रोलियम इंस्टीट्यूट्स इंस्टीट्यूट जो आपका क्या है पेट्रोलियम से रिगार्डिंग जितने भी इक्विपमेंट है या जितनी भी चीजें हैं उनको क्या करता है, स्पेसिफाई करता है या स्टैंडर्डाइज करता है, ठीक है। तो वो स्पेसिफिकेशन कौन सा है आपका, सिक्स ए है, ठीक है। मतलब एपीआई ने अलग-अलग जो कंपोनेंट्स है वेल के या जो अलग-अलग चीजें हैं उनके लिए अलग-अलग उन्होंने स्पेसिफिकेशंस दिए हैं, ठीक है। तो सिक्स ए के अकॉर्डिंग आपके वेल हेड के जितने भी इक्विपमेंट है उनका डिस्क्रिप्शन किसमें है, स्पेसिफिकेशन सिक्स ए है, इक्विवेलेंट टू आईएसओ 10423, ठीक है। मतलब ये इक्विवेलेंट है किसके, आईएसओ के, जो इंटरनेशनल स्टैंडर्डाइज ऑर्गेनाइजेशन है जो चीज़ों को स्टैंडर्ड करने का काम करती है कि ये आपका स्टैंडर्ड है, इसके अकॉर्डिंग आपकी चीज़ें डिजाइन होनी चाहिए, ठीक है। Is available in standard pressure increments, मतलब जो आपका प्रेशर रेटिंग है, मतलब जो वेलहेड है वो कितना प्रेशर को बेयर कर सकता है, ठीक है। तो वेल में क्या होता है कि डिफरेंट डिफरेंट जो वेल होते हैं उनका प्रेशर डिफरेंट डिफरेंट होता है, ठीक है। तो आपका हो सकता है कि 2000 पीएसआई तक के प्रेशर रेटिंग का हो सकता है, 3000 का होता है, 5000, 10,000, 15,000, मैक्सिमम हो सकता है आपका 30,000 पीएसआई रेटिंग का, ठीक है। तो ये क्या है, उसकी प्रेशर रेटिंग है वेलहेड की कि इतनी प्रेशर रेटिंग के वेलहेड को आप यूटिलाइज करें, ठीक है। अब वो डिपेंड करता है कि अगर आपके वेल का प्रेशर है वो थ्री थाउजेंड और टू थाउजेंड के कहीं पे बीच में है तो आप थ्री थाउजेंड वाला यूज करेंगे, ठीक है, क्योंकि आपको क्या कर, करना होता है कि थोड़ा सा मार्जिन लेके चलना होता है।
ठीक है, सो दैट इन फ्यूचर या फिर कुछ ऐसे एक्सीडेंटल केसेस में आपका एकदम से सडन प्रेशर इंक्रीज हो जाए, ठीक है, तो वेलेट के अंदर या उसके इक्विपमेंट के अंदर इतना कैपेसिटी हो कि वो उस प्रेशर को बेयर कर सके, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग अलग अलग प्रेशर रेटिंग के अप, अपन वेलेट या उसके इक्विपमेंट को यूज करते हैं। उसके अलावा उसकी जो टेम्परेचर की रेंज होती है वो भी डिफरेंट डिफरेंट होती है, अलग अलग ऑपरेटिंग रेंज होती है टेम्परेचर की भी, ठीक है। तो standard temperature ratings are defined by an operating range. Conventional operations span six minus sixty to one twenty one degree centigrade, मतलब आपका जो कन्वेंशनल ऑपरेशन है, जो जनरल ऑपरेशंस होते हैं, तो उनके अंदर आपका माइनस सिक्सटी डिग्री से वन ट्वेंटी वन डिग्री सेंटीग्रेड तक आपकी टेम्परेचर की रेंज होती है। कि अगर किसी वेल का टेम्परेचर माइनस में भी है, मतलब बहुत ज़्यादा जो कोल्ड एरियाज है वहाँ पे, अगर वहाँ पे वेलेड आप यूज़ कर रहे हैं तो उनमें से किस टाइप का वेलेड है, तो वो अलग अलग रेंज में है, ठीक है। और यहाँ पे अलग अलग रेंज है, वो आपका है K L P R S T U V, ठीक है। अब ये क्या है कि जो के ये ये जो लेटर है वो आपका क्या रिप्रेजेंट करता है कि आपके किस टाइप का मटेरियल का ग्रेड है, ठीक है। जो स्टील होते हैं उनके भी डिफरेंट डिफरेंट ग्रेड होते हैं, या फॉर एग्जांपल कोई सा भी मटेरियल आपने उस वेलेट के इक्विपमेंट है उनको कंस्ट्रक्ट करने के लिए किस टाइप का मटेरियल यूज किया है और उसका ग्रेडिंग क्या है, ठीक है। तो स्टील में भी अलग अलग ग्रेड होते हैं। तो वैसे ये क्या है, ये जो जितने भी लेटर्स हैं आपके अल्फाबेट के वो रिप्रेजेंट करते हैं कि कौन से ग्रेड का मटेरियल है आपका, ठीक है। K and U are the largest and overlap the other ranges, ठीक है। अब के और जो आपका यू है वो सबसे ज्यादा यूज होते हैं, सबसे ज्यादा मोस्ट रिलायबल जो ग्रेड है मटेरियल का वो ये वाले हैं, ठीक है। देन उसके बाद अगर आपका एलिवेटेड टेम्परेचर ऑपरेशन है जहाँ पे टेम्परेचर और ज़्यादा है, ये नॉर्मल टेम्परेचर रेंज की बात कर रहा था minus sixty to one twenty one degree centigrade, अगर कहीं पे आपका टेम्परेचर इससे भी ज़्यादा लो है या फिर इससे भी ज़्यादा हाई है, ठीक है, तो उसके लिए अलग ग्रेड्स यूज करते हैं, वो है आपका एक्स एंड वाई, ठीक है। और Y has the highest temperature rating, मतलब जो वाई ग्रेड का मटेरियल आप यूज करेंगे वो आप वहाँ पे यूज करेंगे जहाँ आपको टेम्परेचर की रेटिंग बहुत ज़्यादा हाई चाहिए, ठीक है। मतलब कि आपके अगर कहीं पे high pressure high temperature well है जहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, तो उसके मटेरियल जो आप वेलेड के होंगे उनका कंस्ट्रक्शन करने का जो मटेरियल होगा उसका ग्रेडिंग होगा वो आपको वाई रखना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि इसकी हाईएस्ट टेम्परेचर को बेयर करने की हाईएस्ट टेम्परेचर की रे, रेटिंग है इसकी, ठीक है।